हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है अभिषेक वर्मा और स्वागत है आपका हमारे चैनल studyclass पे, जहां आज हम बात करने जा रहे हैं द्वितीय वर्ष के विषय पर्यावरण अध्ययन की अवधारणाएं। जी हां, सेकंड ईयर का जो है विषय पर्यावरण अध्ययन की अवधारणाएं, उसकी बात करने जा रहे हैं। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे इस इकाई एक की। जी हाँ, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का इकाई एक। मैं आपका बिना समय गवाए सीधे बता दूंगा आपको इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे। हम इसमें पढ़ेंगे वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर, लघुत्तरीय और अति लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न उत्तर पढ़ेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो deled की पहले की परीक्षा में पूछे गए थे और आने वाली deled की परीक्षा में जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो सब हम इसमें पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो के एंड तक बने रहना है, आपको वीडियो मिस नहीं करना है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जी हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही साथ प्लेलिस्ट चेक कीजिए, आपको सब कुछ मिल जाएगा, सारे सब्जेक्ट के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और बात करते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की। तो हमारे यहाँ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की अगर बात करते हैं, इसमें सबसे पहला सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो पहला पूछा जा रहा है पर्यावरण वह ब्राह्म शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, यह पर्यावरण की जो परिभाषा किसने दी है? जी हाँ, अब यहाँ पे दो चीजें आपको याद हो जाएंगी। पहला एक तो पर्यावरण वह ब्राह्म शक्ति है जो प्र-, हमें प्रभावित करती है, ये परिभाषा है पर्यावरण की। और इस परिभाषा को दिया किसने है? तो इस परिभाषा को दिया है जे एस रॉस ने। किसने दिया है? जे एस रॉस ने। जी हाँ, इसका सही उत्तर है अ, जे एस रॉस। वही बात करें हम दूसरे प्रश्न की, तो पर्यावरणीय शिक्षा नामक पद उन विद्यालय विषयों की ओर संकेत करता है जो मानवीय संबंधों का विशेष विवेचना करते हैं। यह कथन किसका है? तो ये कथन है सीधा सीधा ईवी वेस्ले का। किसका है? ईवी वेस्ले का। जी हाँ, अब बात करें तीसरे की, तो तीसरा क्या है? पर्यावरण शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? क्यों हम बच्चों को पर्यावरण पढ़ाते हैं? तो पर्यावरण शिक्षण का मुख्य उद्देश्य जो है वो है पर्यावरण जागरूकता तथा पर्यावरण का ज्ञान, यानी कि दोनों। इसका सही उत्तर होगा स, अ व ब दोनों, पर्यावरण जागरूकता भी, पर्यावरण का ज्ञान भी। जी हाँ, पर्यावरण का ज्ञान भी, पर्यावरण जागरूकता भी। तो यहाँ पर तीन वस्तुनिष्ठ हो गए। भाई पर्यावरण वह ब्रह्मा शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, यह कथन किसका है? जे एस रॉस का। पर्यावरणीय शिक्षा नामक पद उन विद्यालय शिक्षकों की ओर संकेत करता है जो मानवीय संबंधों की विवेचना करते हैं। यह कथन किसका है? ईवी वेस्ले का। पर्यावरण शिक्षा का उद्देश्य है, यह कथन है। ये किस शिक्षा उद्देश्य है भाई? पर्यावरण जागरूकता का, पर्यावरण का ज्ञान का। बढ़ते हैं अगले कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की तरफ। तो भाई अगले जो हम देखेंगे वो होने जा रहे हैं, यहां पर देखिए पहला, चौथा देखिए, शिक्षा व्यवस्था की प्रमुख प्रक्रिया क्या है? शिक्षा व्यवस्था की जो प्रमुख प्रक्रिया है वो क्या होनी चाहिए? उद्देश्य का निर्धारण, शिक्षण प्रविधियां, पाठ्यक्रम या उपरोक्त सभी। ये होना चाहिए उद्देश्य का निर्धारण। जी हाँ, शिक्षा व्यवस्था जो होना चाहिए उद्देश्य के उदाहरण पर होना चाहिए। क्या उद्देश्य का डिसाइड किया गया, क्या उद्देश्य का निर्धारण किया गया है। दूसरा, परिचर्चा एक शैक्षिक सामूहिक क्रिया है जिसमें शिक्षक तथा छात्र सहयोगी के रूप में किसी समस्या प्रकरण में बातचीत करते हैं। परिचर्चा क्या है? परिचर्चा एक ऐसी चीज है जिसमें शैक्षिक सामूहिक क्रिया है, यानी सीखने की प्रक्रिया है जिसमें शिक्षक और छात्र मिलकर आपस में चर्चा करते हैं, बातचीत करते हैं। तो ये दिया था, ये उत्तर, ये किसका कथन है? तो ये कथन है हमारा पांच नंबर का ए, यानी कि जेम्स एम ली का। जी हाँ, किसका? जेम्स एम ली का। परिचर्चा एक शैक्षिक सामूहिक क्रिया है जिसमें शिक्षक तथा छात्र सहयोगी के रूप में किसी समस्या या प्रकरण पर बातचीत करते हैं। तो यह कथन है जेम्स एम ली का। अगला छठवां देखिए भाई आप यहाँ पर, पर्यावरण की गुणवत्ता। जी हाँ, पर्यावरण की गुणवत्ता के प्रति चिंता के सुविज्ञ दृष्टिकोण का विकास करना ही पर्यावरण शिक्षा है। यह परिभाषा किसने दी है? तो यह परिभाषा दी है स्वान ने। जी हाँ, किसने दी है? स्वान ने। अगला, ब्लूम ने पर्यावरण शिक्षण के उद्देश्यों को बांटा है कितने भागों में? जी हाँ, इन्होंने बांटा है इसको तीन भागों में, कुल तीन भागों में। याद रखिए सही उत्तर इसका तीन भागों में। अगला, प्रकृति का अनुसरण करो किसने कहा था? तो प्रकृति का अनुसरण करो ये व्यक्ति कहने वाले जो हैं उनका नाम है सीधा सीधा आठवें का अ देखिए रूसो। जी हाँ, रूसो, ये ध्यान रखिए आप, प्रकृति का अनुसरण करो ये कहने वाला व्यक्ति था रूसो। अगला, पर्यावरण शिक्षा के इस पक्ष में उन उद्देश्यों को रखा गया है जो बौद्धिक कौशल और क्षमताओं के ज्ञानात्मक विकास की पहचान के लिए आवश्यक होता है, यह कहा गया है। यह किसने कहा भाई? यह कहा है सीधा सीधा नौ नंबर का ब देखिए, यानी कि ज्ञानात्मक पक्ष है। कौन सा पक्ष है ये? ज्ञानात्मक पक्ष में कहा गया है। पर्यावरण शिक्षा के उस इस पक्ष में उद्देश्य रखा गया जो बौद्धिक और कौशल क्षमता, यानी बुद्धा दिमाग और स्किल है ना, ब्रेन और हमारा स्किल, तो ये ज्ञान से रिलेटेड है, नॉलेज से रिलेटेड है। अगला देखिए, पर्यावरण खेल से बालक रहता है, कैसा रहता है बालक भाई? भाई स्वस्थ रहता है, सक्रिय रहता है। जी हाँ, तो सक्रिय, इसका सही उत्तर क्या होगा? सक्रिय। तो पर्यावरण खेल से बालक रहता है सक्रिय। बढ़ते हैं रिक्त स्थानों की तरफ। तो अगर बात करें रिक्त स्थानों की, तो यहाँ पर देखिए भाई, जीवों के पारिस्थितिकी कारकों का योग पर्यावरण है। यह परिभाषा किस व्यक्ति ने दी है? तो यह परिभाषा हमें दी है भाई फिटिंग ने। किसने दी है परिभाषा? यह परिभाषा दी है फिटिंग ने। याद रखिएगा, फिटिंग, फिटिंग ने परिभाषा दी है कि जीवों के पारिस्थितिक कारकों का योग पर्यावरण है। यह परिभाषा देने वाला व्यक्ति जो है वो कौन है? फिटिंग। अगला आप देखेंगे तो अगला इसमें मिलेगा आपको हर्सकोविट्स, यानी कि हर्सकोविट्स यानी कौन व्यक्ति? वातावरण पर उन सभी बाहरी दशाओं और प्रभाव का योग है जो प्राणी के जीवन और विकास पर प्रभाव डालते हैं। परिभाषा दी हार्सकोविट्स ने। ठीक, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, अगर आप इन्हें देखना चाहें, आप इसे समझना चाहें तो आप सीधा सीधा इसको समझ सकते हैं। यहाँ पर यहाँ सीधे सीधे बहुत ही ऐसे महत्वपूर्ण दिए हैं, इसके लिए मैं अलग से ऑब्जेक्टिव के वीडियोस बना दूंगा, आप बहुत आसानी से उन्हें देख और समझ सकते हैं। वही बात करें हम अगला, यहाँ पर देखिए शिक्षा व आ, कौन सी शिक्षा, यहाँ ब्लैंक्स दिया है, ठीक है। शिक्षा वह शिक्षा है जो पर्यावरण के माध्यम से पर्यावरण के विषय और पर्यावरण के लिए प्रदान की जाती है। कौन सी शिक्षा भाई, कौन सी शिक्षा पर्यावरण के प्रदान की जाती है? तो वो होती है पर्यावरण शिक्षा। जी हाँ, पर्यावरण शिक्षा जो है वह शिक्षा है जो पर्यावरण के माध्यम से पर्यावरण के विषय में जानकारी देती है। प्राथमिक शिक्षा से ही किसकी जागृति होती है भाई? प्राथमिक शिक्षा से ही हमारे स्वचेतना की जागृति होती है। किस चीज़ की जागृति होती है? स्वचेतना की। तो प्राथमिक शिक्षा से ही स्वचेतना की, यहाँ आप लिख सकते हैं ऐसे स्वचेतना, है ना, लिखते सही आना चाहिए। अगर आपको जवाब पता लेकिन आप सही मात्रा से लिख नहीं पाए तब भी नंबर नहीं मिलेगा। अच्छा पर्यावरण जो है कैसा जीवन देता है? स्वस्थ जीवन देता है। अच्छा पर्यावरण हमारे लिए अच्छा स्वस्थ जीवन देता है। जी हाँ।
कैसा जीवन? स्वस्थ और अच्छा। पर्यावरण का शब्द शाब्दिक अर्थ क्या है भाई? पर्यावरण का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या है? निकटवर्ती, हमारे चारों तरफ, हमारे चारों ओर। जी हाँ, पर्यावरण, पर्यावरण का शाब्दिक अर्थ जो है निकटवर्ती है। निकटवर्ती जो है वो हमारे पर्यावरण का शाब्दिक अर्थ है। अगला देखिए, पर्यावरण शब्द का अभिप्राय उन बाहरी शक्ति और तत्वों से है जो व्यक्ति को आजीवन प्रभावित करते हैं। यह परिभाषा किसने दी भाई? यह परिभाषा दी है वुडवर्थ ने। किसने दी है? वुडवर्थ ने। तो सातवें का उत्तर क्या है? वुडवर्थ। यानी पर्यावरण शब्द का अभिप्राय उन सभी बाहरी और शक्ति तत्वों से है जो व्यक्ति को आजीवन प्रभावित करते हैं। यह परिभाषा वुडवर्थ ने दी है। ऐसा वुडवर्थ, ऐसे लिखते आना चाहिए सही, वुडवर्थ। जी हाँ। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पर पर्यावरण शिक्षा का मुख्य आधार है, पर्यावरण शिक्षा का मुख्य आधार है किस चीज का आधार है भाई? स्वस्थ जीवन का। स्वस्थ जीवन का मुख्य आधार जो है वह पर्यावरण है। ठीक, अगला देखिए, पारिस्थितिक तत्वों के प्रायः कितने घटक होते हैं? कुल चार घटक होते हैं। जी हाँ, कितने घटक होते हैं? कुल चार घटक। अगला देखिए, पर्यावरणीय अध्ययन लोगों तथा उनके कौन से सामाजिक, जी हाँ, सामाजिक एवं भौतिक वातावरण के प्रति उनकी पारस्परिक क्रिया से संबंधित है। किससे संबंधित है? भौतिक एवं पारस्परिक क्रिया से संबंधित है। तो ये तो हो गया हमारा फिल इन द ब्लैंक्स, यानी खाली स्थान भरो। अब बढ़ते हैं एक वाक्य और एक शब्द वाले उत्तर। तो यहाँ पर देखिए भाई, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट देखिए, पर्यावरण शब्द का किस भाषा से लिया गया है? पर्यावरण शब्द को लिया गया है फ्रेंच भाषा से। किस भाषा से लिया गया भाई? फ्रेंच भाषा से। ठीक, फ्रेंच भाषा से लिया गया है। दूसरा देखिए, सृष्टि संबंधित तत्व को आप किस पर्यावरण में सम्मानित करेंगे, किसमें सम्मिलित करेंगे, शामिल करेंगे? सृष्टि जो है कौन से पर्यावरण में होगा? भौतिक, अभौतिक? ये होगा भौतिक में। जी हाँ, किसमें होगा ये? भौतिक पर्यावरण में शामिल होगा, भौतिक पर्यावरण। बढ़ते हैं तीसरे की तरफ। तो तीसरा देखिए, पर्यावरण में किन किन तत्वों को सम्मिलित किया गया है ना, पर्यावरण में कितने तत्व शामिल किए गए? तो भौतिक, जैविक एवं सांस्कृतिक तत्व। जी हाँ, भौतिक, जैविक एवं सांस्कृतिक तत्व को शामिल किया गया है। पांचवा देखिए भाई, पर्या चौथा, सॉरी माफ कीजिए, चौथा, पर्यावरण के प्रमुख घटक बतलाइए। पर्यावरण के चार प्रमुख घटक बतलाइए। तो पर्यावरण के जो चार प्रमुख घटक हैं, एक है भूमि, दूसरा है जलवायु, तीसरा है जैविक प्राणी। जी हाँ, भूमि, जलवायु और जैविक प्राणी, ये पर्यावरण के चार घटक है, प्रमुख घटक है। वैसे तीन घटक है तो प्रमुख है ये सारे। पांचवा देखिए भाई, पांचवा सवाल क्या है? पांचवा क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पर कि वातावरण की एक विशेषता बताइए। वातावरण की एक खास विशेषता होती है कि वातावरण परिवर्तित होता रहता है। जी हाँ, वातावरण जो होता है वो परिवर्तित होता रहता है, ये वातावरण की खास विशेषता है, यानी समय समय पर चेंज होता रहता है, इन्वायरमेंट जो है चेंज होते रहता है। अगला प्रश्न, पर्यावरण पर किसका अधिकार है? पर्यावरण पर किसका अधिकार होना चाहिए? तो समस्त जीवों का भाई, जितने भी जीव है ना, अकेले इंसान का अधिकार नहीं है पर्यावरण पर, शेर, जानवर, बिल्ली, पेड़ पौधे, सबका अधिकार है, सबको जीने का अधिकार है। जी हाँ, सबके सब होने चाहिए, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति कैसी है? यानी पर्यावरण अध्ययन की जो प्रकृति है वह कैसी है, कैसे पर्यावरण को हमें सीखना है? तो पांच, पर्यावरण अध्ययन मतलब पर्यावरण दिवस मनाया कब जाता है, ये इसका जवाब है। पर्यावरण पर पर्यावरण जो अध्ययन है उसकी प्रकृति कैसी है? नैतिक है, वो नैतिक होती है, नेचुरल होती है ना।
उसके बाद विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच जून को। जी हाँ, कब मनाया जाता है? पाँच जून को। ठीक, अगला देखिए, प्रदूषित जल से होने वाला प्रमुख रोग कौन सा है? प्रदूषित जल से यानी कि खराब पानी से जो रोग होता है वो होता है सबसे इंपॉर्टेंट पीलिया। जी हाँ, कौन सा रोग है? प्रदूषित जल से होने वाला प्रमुख रोग है पीलिया। जी हाँ, पीलिया जो होता है प्रदूषित जल से होने वाला प्रमुख रोग है। और एनएससीएफ का पूरा नाम लिखिए। अगला सवाल है एनसीएफ का पूरा नाम, बहुत इंपॉर्टेंट देख लीजिए यहाँ पर एनसीएफ का पूरा नाम पूछा है। तो एनसीएफ का पूरा नाम होता है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क। जी हाँ, N C F M, N C F W, N S N C F W ऐसा बोला गया, तो हम एनसीएफ भी याद रखेंगे आप, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, ये फ्रेमवर्क एक साथ है एक्चुअल में, ठीक है। तो ये हो गए सारे महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर, ये सारे महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, प्रश्न उत्तर हैं। अब बढ़ते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों की तरफ। तो यहां पर देखिए आप सबसे पहला प्रश्न कि पर्यावरणीय शिक्षा पर्यावरण के माध्यम से शिक्षा है। पर्यावरण शिक्षा मतलब पर्यावरण के माध्यम से शिक्षा है, इसका मतलब क्या है? तो पर्यावरण को हम सीखते हैं पर्यावरण की मदद से, पर्यावरण में रहकर, है ना। पेड़ पौधे के बारे में सीखना तो पेड़ पौधे देखने पड़ेंगे, पेड़ पौधे आपको उगाने पड़ेंगे, तभी तो आप पेड़ पौधे के बारे में सीख पाएंगे। तो पर्यावरण की मदद से पर्यावरण को सीखना ही पर्यावरण शिक्षा है। जी हाँ, तो वही यहाँ पर बताया गया है कि पर्यावरण शिक्षा जो है वो पर्यावरण के माध्यम से शिक्षा है। मानव का पर्यावरण प्रकृति तथा मानव निर्मित सुंदर तथा शिक्षाप्रद है। बालकों को प्रकृति के समीप रहना अच्छा लगता है, प्रकृति के निकट वह प्रसन्नता महसूस करता है। कुछ परिस्थितियों अथवा विषय वस्तु को कक्षा में नीरस ढंग से पढ़ाने की बजाय बालकों को पर्यावरण की संरचना में विभिन्न, यानी कि फील्ड में ले जाकर। उदाहरण के तौर पर मुझे, अगर मैं एक सामाजिक विज्ञान का शिक्षक हूं और मुझे छात्रों को मृदा अपरदन या फिर मृदा के क्षरण या मृदा के प्रकार यानी मिट्टी के प्रकार पढ़ाने होंगे, तो मैं कक्षा में बैठकर उनको बताऊंगा बेटा लाल मिट्टी, काली मिट्टी, पीली मिट्टी, तो कुछ समझेंगे नहीं। लेकिन उन्हें अगर मैं फील्ड ग्राउंड में लेकर जाऊं और उन्हें मिट्टी का कलर दिखाऊं, मिट्टी का रंग दिखाऊं, ये देखो मिट्टी अलग अलग है, तो बच्चे बहुत अच्छा समझेंगे। तो पर्यावरण के माध्यम से पर्यावरण के बारे में शिक्षा देना, ये बताया गया यहाँ पर। अगला देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर है, बहुत आसान, बहुत अच्छा प्रश्न है, पहले deled की परीक्षा में पूछा जा चुका है। प्रश्न देखिए यहाँ पर सत्रह, पर्यावरण अध्ययन की मध्य प्रदेश अप्रोच में बच्चों से क्या करने की अपेक्षा की गई है। पर्यावरण जब शिक्षण सिखाया जाता है तो मध्य प्रदेश में जो करिकुलम यानी कि सिलेबस बना है उसमें क्या सोचते हैं, तो पर्यावरण अध्ययन को लेकर मध्य प्रदेश का नजरिया बच्चों की नैतिकता और जानकारियों का पुलिंदा थामने के बजाय उनके द्वारा अपने रोजमर्रा के अनुभव का विश्लेषण करने का अवसर देता है। यानी कि हमारा जो मध्य प्रदेश का पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम है, हमारा मध्य प्रदेश का जो पर्यावरण अध्ययन शिक्षा का है जो है वो बच्चों द्वारा लिखी सामग्री को पढ़कर समझ पाना भी प्राथमिक शिक्षा का मुख्य उद्देश्य किया है। यानी ऐसे आसानी से बनाया गया है कि हमारे यहाँ छोटे बच्चे भी पर्यावरण को समझ सके, पढ़ सके और उसको बचा सके। तो ये बातें जो है की गई हैं हमारे यहाँ, ये आपको ध्यान रखना है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो यहाँ पर देखिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से देखिए सभी लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगला प्रश्न है कि हमारे यहाँ जो एनसीएफ है, जी आप प्रश्न नंबर बारह देखिए, एनसीएफ दो हज़ार पाँच के प्रमुख पांच मार्गदर्शक सिद्धांत क्या है, एनसीएफ क्या क्या चाहता है, एनसीएफ क्या क्या करता है। तो पहला यहां पर आप देख लीजिए भाई, पहला, ज्ञान को स्कूल के बाहर जीवन से जोड़ा जाए, यानी किताबी ज्ञान ना मिले, हमें अपने जीवन का भी ज्ञान मिले। दूसरा, पढ़ाई को रटंत प्रणाली से मुक्त किया जाए, यानी रटना जो है बंद करवाया जाए। तीसरा, पाठ्यचर्या पाठ्यपुस्तक केंद्रित न रह जाए, यानी कि जो पूरा सिलेबस है वो सिर्फ किताब के ऊपर आधारित ना रहे, किताब से बाहर भी रहे। चौथा, कक्षा कक्ष को गतिविधियों से जोड़ा जाए एवं लचीला बनाया जाए, यानी क्लास में जो पढ़ाई होती है उसे गतिविधियों यानी एक्टिविटीज से जोड़ा जाए, सिर्फ किताब में रटना नहीं है, पढ़ना नहीं है, कुछ एक्टिविटीज कुछ काम भी करने हैं। राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति आस्था विद्यार्थी तैयार हो, यानी कि देश में आस्था रखने वाला, देश प्रेमी, देशभक्त छात्र तैयार हो, ऐसा पाठ्यक्रम पढ़ाया जाना चाहिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न क्रमांक तेरह, एनसीएफ 2005 का पूरा नाम क्या है, उसके अंग का या भाग लिखिए। जी हाँ, एनसीएफ का फुल फॉर्म और साथ ही साथ उसके अंग, उसके जो पार्ट है उसको लिखने बोला गया। तो देखिए पहले ही पढ़ा हमने कि एनसीएफ का पूरा नाम है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है। जी हाँ, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है एनसीएफ का पूरा नाम। एनसीएफ 2005 में लागू हुआ था। एनसीएफ के अगर विभिन्न अंगों की बात करें, भाग की बात करें, तो पहला है परिप्रेक्ष्य, दूसरा है सीखने का ज्ञान, तीसरा है पठचर्या के क्षेत्र, चौथा है स्कूल की अवस्था एवं आकलन, और चौथा विद्यालय व कक्षा का वातावरण, पांचवा व्यवस्थागत सुधार। तो इसमें से आप एक दो भी याद रखेंगे तो बहुत आसान है, पूरा याद रखने की जरूरत नहीं है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक चौदह, पर्यावरण, यहां पर दिया है प्रश्न नंबर चौदह, पर्यावरण पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। यानी जब पर्यावरण वाला सिलेबस बनाना है, यानी पर्यावरण सिखाने के लिए जो सिलेबस बनाना है किताब में, उसको बनाते वक्त किन बातों का, किन सिद्धांतों का ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ पर पहला, विद्यार्थी के स्तर और मानसिक विकास के अनुकूल, यानी बच्चों की समझ में आ जाए ऐसा बनाइए, विद्यार्थी के लेवल का, स्तर का। दूसरा, बालकों की रुचि के अनुकूल, बालकों को जिसे पढ़ने में मजा है वैसा बनाइए सिलेबस। तीसरा, वातावरण केंद्रित हो, यानी कि पर्यावरण के बारे में हो पूरा। दैनिक जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति करने वाला, यानी हमारे डेली लाइफ में जो प्रॉब्लम्स आती है पर्यावरण को लेकर वो शामिल होनी चाहिए। विभिन्न विषयों से संबंधित अलग अलग टॉपिक सब्जेक्ट होना चाहिए। क्रियाशीलता को स्थान, यानी कि इसमें कुछ क्रियाशील होना चाहिए, छात्र नीरस नहीं। वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होना चाहिए, यानी कि बालक जो है वो साइंटिफिकली वैज्ञानिक तरीके से सोचे। साथ ही साथ प्रेरणादायक पाठ्यक्रम हो, यानी इससे बालक जो है इंस्पायर, प्रेरणा मिलनी चाहिए उसे। ये सारे बहुत महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में एक है कि पर्यावरण के बारे में आपको सारा ध्यान रखना है, यानी हर चीज़ पर्यावरण के बारे में पूछ रहा है। पर्यावरण की शिक्षा, पर्यावरण की अवधारणाएं, पर्यावरण शिक्षा का महत्व, यही सब पूछ रहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि पर्यावरण की सीमाएं क्या होती हैं, पर्यावरण का उद्देश्य क्या है, पर्यावरण का तात्पर्य क्या है। अगर पर्यावरण का तात्पर्य की बात करें तो भाई पर्यावरण वह होता है जो कि हमारे चारों ओर होता है, जिसमें सभी पशु पक्षी जल जीव वायु ये सब परस्पर मेल से रहते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक। तो ये इतना सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए, ये सारे सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं जो आपको परीक्षा में आएंगे।
और इसके और भी वीडियोस आएंगे, इस पर्यावरण के और भी खूब सारे वीडियो लेक्चर्स आएंगे, तो देखते रहिए। अगर आप मिस नहीं करना चाहते तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर जरूर रखें। साथ ही साथ वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिए, आप लोग लाइक नहीं करते हैं। कमेंट कीजिए कि अगला कौन सा वीडियो चाहिए, किस क्वेश्चन को समझाना है। अगर कोई क्वेश्चन का डाउट है तो वो क्वेश्चन कमेंट कीजिए डाउट में, वो क्वेश्चन मैं समझाने की कोशिश करूंगा फटाफट। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए हमारा चैनल studyclass.